नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं sm news. दिल्ली के अंदर विधानसभा की लड़ाई बहुत जोरों से चल रही है। पूरे देश के अंदर नज़र है तो दिल्ली के इलेक्शन पे नज़र है। पूरी विधानसभाओं के अंदर बीजेपी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी हो, चाहे बसपा हो, सभी पार्टियां अपने अपने तरीके से राजनीति में उतर गई हैं और जमकर प्रचार करने में मशरूफ हैं इस वक्त। और केजरीवाल की अगर बात करें, arvind kejriwal साहब ने भी अपने स्टार प्रचारकों की सबसे लिस्ट के अंदर जो सबसे पहला नाम आ रहा है वो आ रहा है arvind kejriwal साहब का। और arvind kejriwal हमेशा अपने लच्छेदार भाषा से और अपनी वेशभूषा से भी लोगों को आकर्षित का केंद्र भी होते हैं और अपनी बातों से भी लोगों को पूरा सेटिस्फेक्शन भी देते हैं। और जो उसके बाद नाम आ रहा है वो आ रहा है मनीष सिसोदिया जी का, जो हमेशा से एक मजबूत अच्छे स्पीकर्स में भी माने जाते हैं। उसके बाद संजय सिंह के बाद एक बड़ा नाम आ रहा है गोपाल राय जी का। और गोपाल राय के बाद जो सबसे बड़ा और खूबसूरत नाम है वो आ रहा है भगवंत मान का, जो हमेशा से अपनी बातों से कई बार विवादों में भी रहे हैं और बात करते हुए उनके जो जोक्स आते हैं, जो जुमले आते हैं वो बहुत ज़बरदस्त आते हैं और बहुत सुंदर तरीके से अपने प्रेजेंटेशन को रखते हैं। और उसके बाद हैं दुर्गेश पाठक हैं, एन डी गुप्ता हैं, आतिशी मालना है, राघव चड्ढा जी हैं, सुशील कुमार गुप्ता हैं, राजेंद्र पाल गौतम हैं, जो दिल्ली सरकार के अंदर मिनिस्टर भी रहे हैं और एस सी एस टी की हमेशा बात भी अपने तरीके से कहते रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से अपनी बात को रखते भी हैं। बाहर के स्टार प्रचारकों के अलावा सबसे पहली जो नाम आ रही है आप मिनिस्टर्स में ही से ही आ रही है, जिसमें राजेंद्र पाल गौतम हैं, इमरान हुसैन हैं, बलजीत कौर हैं, दिलीप पांडे भी हैं और प्रीति शर्मा हैं, सौरभ भारद्वाज हैं, सौरभ भारद्वाज मीडिया प्रभारी भी हैं और सत्येंद्र जैन हैं जो मिनिस्टर हैं, मैं अजय अजय कुमार हैं, कैलाश गहलोत हैं, राखी बिरला भी हैं, विशाल हैं, पृथ्वी रेड्डी हैं, अमन अरोड़ा जी भी हैं, अब्दुल रहमान हैं, संजय भगत हैं, रेखा रानी हैं। तो सारे अधिकतर लिस्ट जो है वो आम आदमी पार्टी के मिनिस्टरों की है, आप आम आदमी पार्टी के एमएलओ की अधिकतर लिस्ट है। शाहिद सिद्दीकी हैं, फरीद शाह हैं, सोमनाथ भारती भी हैं, संजीव झा भी हैं, हरपाल सिंह चीमा हैं, रुपिंद्र कौर हैं, रूबी शाहनवाज अख्तर हैं, गुरमीत सिंह मित हैं, निर्मला कौरी हैं, सुशील कुमार जी हैं और निर्मला जी हैं। तो काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट आम आदमी पार्टी ने करी है और बड़ी तेज़ी से काम अपना प्रचार को रंग देने लग रही है आम आदमी पार्टी। काफ़ी कुछ फ्री कर रखा है, लोगों का रुझान भी है जो दिल्ली के अंदर अच्छी खासी सभी पार्टियों को चैलेंज दे रही है वो आम आदमी पार्टी दे रही है और काफ़ी हद तक देखने में आता है काफ़ी मजबूत तरीके से अपना प्रचार प्रसार करने लग रही हैं सभी पार्टियां, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो या आम आदमी पार्टी हो, चाहे बहुजन समाज की पार्टी हो बसपा, सभी पार्टियों का गठजोड़ मजबूत दिखाई दे रहा है। चारों पार्टियों के अलावा निर्दलीय उम्मीदवार भी कई सारे लोग मैदान में हैं और निर्दलीय उम्मीदवारों ने खुला चैलेंज भी दे रहे हैं बड़ी बड़ी पार्टियों को। लेकिन ये सारी पार्टियां आप देखने को रहेगा कि 8 तारीख को किसके खेमे में कितनी सारी वोटें आएंगी और 11 तारीख को सबके भविष्य का पिटारा खुलेगा। उस पिटारे के अंदर निकलेगा कि दिल्ली का सीएम कौन निकलेगा। जबकि बीजेपी ने अपना अभी तक चेहरा नहीं दिखाया है और arvind kejriwal के नाम पर सभी लोग वोट मांग रहे हैं। ऐसी बसपा का भी है कि बसपा ने भी अपना सीएम डिक्लेयर नहीं करा है, कांग्रेस का भी सीएम डिक्लेयर नहीं हुआ है। सभी पार्टियां अपना 11 तारीख को रिजल्ट आने के बाद ही सीएम डिक्लेयर करेंगे। अब देखना यह है कि 11 तारीख के बाद कौन बनेगा दिल्ली का सीएम।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।